सब के दिल के एक छोटे से कोने में एक ख्वाइश जरूर होती है हमेशाद जवान रहने की ख्वाइश, बुढ़ापा देर से आने की ख्वाइश हर कोई इसको पूरा करना चाहता है, वो फिर अमीर हो या गरीब हो वैसे जवानी के वल भारी अपिरेंस का ही नाम नहीं है यूद्फुलनेस आपकी हैल्थ और एनरजी का रिफ्लेक्शन है जो दिखाई देने के साथ साथ महसूस भी होना चाहिए लेकिन बड़ा सवाल ये है कि क्या हम वक्त के इस पहिये को रोक सकते हैं क्या हम अपनी उम्र से कम उम्र के दिख सकते हैं शायद नहीं क्योंकि हम सब ने अपनी लाइफ स्टाइल को इतना बिजी और स्ट्रेसफुल बना रखा है कि खुद पर ध्यान देने के लिए टाइम ही नहीं रहता हम सब अपने गैर जरूरी कामों को प्रैरोटी पर रखते हैं तो ऐसे में कैसे संभाव हो सकता है कि हम बढ़ती उम्र को रोब पाएं ये मैं आज आपको बताऊंगा ये सुनने के बाद आपको लगेगा कि ये जरूर संभाव है जी हाँ दोस्तो आज मैं आपको चार ऐसे चमतकारिक फोड बताने जा रहा हूँ जो ये गुन रखते हैं कि आपको बुढ़ापा देर से आने ले आप में यूथफुलनेस को बनाई रखे और बहुत सारी बीमारियों से भी बचाई रखे जरा सोचिए कि आज आपके दिन की शुरुवात कुछ ऐसे डिलिसियस इंग्रिडियंट से होती है जो टेस्ट में तो अच्छा होते ही है साथ में जबरदस्त नूट्रिशन भी आपके बोड़ी को देते है जो उम्र बढ़ने के प्रोसेस को स्लो कर देता है तो चलिए सबसे पहले नमबर आता है चिया सीड्स दूस्तों चिया सीड्स का सबने नाम सुना ही होगा चिया सीड्स एक ऐसा सूपर फूड है जिसका उपियोग सदियों से होता आया है इसमें ओमेगा थरी फैटी एसीड बहुत ज़्यादा होते है साथ-िस में एंटी ऑक्सिडेंट्स और एंटी इंफ्लामेटरी प्रोपर्टीज भी होती है और बहुत सारा फाइबर भी पाय जाता है ये बोडी में इंफ्लामेशन को कम करता है इंफ्लामेशन एक ऐसी चीज है जो हमारी उम्र बढ़ने के प्रोसेस को तेज कर देता है तो जब हम चिया सीट्स का सेवन करते हैं तो इंफ्लामेशन कम हो जाता है जिसके विज़े से आप बहुत दिनों तक जवान बने रहते हैं इसके अंदर एंटियोक्सिडेंट्स भी भरपोर मातरा में होता है ये बोड़ी के अंदर फ्री रेडिकल से लड़ते हैं जिससे बोड़ी के अंदर सेलिलर डेमेज कम होता है और इससे एजिंग प्रोसेस स्लो होने लगता है चुकि इसमें fiber भी पाई जाता है तो fiber digestion के लिए बहुत अच्छा माना जाता है इसे पेट साप अच्छे से होता है हाजम अच्छा होता है और साथ ही में ये cholesterol को भी कम करता है चिया सीट्स बोड़ी के अंदर पानी की कमी नहीं होने देते ये अपने वजन का लगबग 12 गुना तक पानी को अब्जोर कर सकता है तो जब आप इसे लेंगे तो आपके अंदर हाइड्रेशन बना रहेगा पानी की कमी महसूस नहीं होगी जिसका असर आपकी स्किन पे दिखेगा वो टाइट और फ्रेश दिखेगा ये आपको खुबसूरत तो बनाएगा ही साथ में आपका मोटापा भी कम करेगा इसको लेने का क्या तरीका है दोस्तो इसको आप एक चम्मच रात को पानी में भीगो कर रख दे और जब मॉर्णिंग में आप उठोगे तो इसको दूद के साथ या ओट्स में डाल कर भी ले सकते हैं या फिर अगर आप चाहें तो ऐसे ही पानी के साथ भी पी सकते हैं आप इसको कैसे भी लीजिए ये उतना ही बेनेफिट देगा आगला नंबर है अक्रोट का अक्रोट में भी चिया सीड्स की तरह ओमेगा 3 फैटी असीड भरपूर मातरा में पाय जाता है लेकिन एक चीज और इसमें होती है वो है विटामिन E विटामिन E एक ऐसा पारफुल एंटी अक्सिडेंट है जो आपके भीतर एंटी एजिंग बेनिफिट सकता है इसके अलावा ये हार्ट की हेल्थ भी इंप्रूव करता है जवान दिखने के लिए हार्ट का सही से काम करना बहुत ज़रूरी है इसमें पाय जाने वाले मिनेरल्स हार्ट को जवान रखने में बहुत हेल्प करते हैं इसके अलावत दिमाग की तरह दिखने वाले ये नट्स दिमाग को भी तेज करते हैं। उसको पावरफुल बनाते हैं। इच्छे से बैनेफिट लेने के लिए इसको रात को दो-तीन गीरी लेकर एक कटोरी पानी में भीगो देना है। सुबह में इसको पानी से निकाल लेना है और उस पानी को फैंक देना है। पोसिबल हो तो इसकी उतार लो नहीं तो आप ऐसे भी खा सकते हैं। और इसको आपको अच्छे से चबा चबा कर खाना है। साथ में आप दूद भी ले सकते हैं। आपको सिर पितना ही करना है दोस्तों कुछी दिरों में आप देख से चबरदस्त मिनेरल्स पाए जाते हैं। सेलेडियम के मिलने से आपके बाल, आपके नाखून और आपका थाइरोड ग्लेंड हेल्दी रहता है। बादाम को विटामीन ही का भी अच्छा सोर्स माना जाता है। विटामीन ही आपकी स्किन को निखारने में मदद करता है। क्योंकि बादाम में हैल्दी फैट्स, प्रोटीन और फाइबर अच्छे से पाए जाता है और कार्ब्स कम होता है। इसलिए ये आपके बलड शुगर को कम करने में भी मदद करता है। दोस्तों बादाम के बहुत सारे फाइदे हैं। अब आपको इनको लेना कैसे हैं ये स देशी बादाम के मुकाबले कम बेनिफिट देता है। देशी बादाम की गीरी छोटी होती है लेकिन उसमें कैलिफोर्निया बादाम से ज्यादा ओयल पाए जाता है। तो इन देशी बादाम की चार-पाज गीरी आपको रात को भी हो देनी हैं। और सुभे उठकर उनका जिलका उतार के सेवन करना है। दोस्तो चोथा सूपर फूड जो आपको लेना है वो है किश्मिस। अंगूरों को सुखा कर किश्मिस बनाए जाती है। इसमें भी फाइबर और एंटियोक्सिडेंट्स बहुत पाए जाते हैं। इसलिए यह आपके खाने को अच्छे से ड घबराट रहती है। चक्कर आते हैं। बीपी लो रहता है। उन लोगों को किश्मिस बहुत हैल्प करता है। अगर बोडी में खून की कमी हो हीमोगलोबिन की कमी हो तो किश्मिस इसे बहुत अच्छे से पूरा करता है। दोस्तो किश्मिस में बोरोन भी होता है। जो कैल इनका पानी के साथ सेवन करना है आप इसका पानी भी पी सकते हैं उसमें भी बहुत नुट्रियंट्स होते हैं तो दोस्तों आपको सिर्फ इतना ही करना है इन चारों सूपर फूर्ट्स का आप यूज करके देखिए आप कुछी दिनों में देखेंगे कि आपके अंदर एक नहीं उर्जा का संचार हो रहा है आपका कुछ करने को उठने को मन करेगा आपके अंदर ताकत बढ़ेगी और बढ़ती उमर का असर कम होता चला जाएगा दोस्तों आज के लिए इतना ही आप कोई वीडियो कैसी लेगी कमेंट में जरूर बताएं और इस चैनल को भी सबस स्क्राइब करें थैंक यू